नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। अभी कुछ दिन पहले Indian Council for Historical Research ICHR ने ये घोषणा की कि वे हिंदुस्तान के इतिहास का एक नया 12-14 वॉल्यूम का संकलन बनाएंगे, जो एग्जिस्टिंग इतिहास का जो फ्रेमवर्क है उसको रद्द करते हुए। ठीक उसी के समय एक सरकारी प्रोग्राम में प्रधानमंत्री और गृह मंत्री अमित शाह ने इतिहासकारों को और इतिहास के छात्रों को कुछ सीख दी। तो ये एक लंबा प्रोसेस है कि एक नया इतिहास लिखा जाए, क्योंकि जो फिलहाल का इतिहास है उसे संघ परिवार को परेशानी है, उसको वो बदलना चाहते हैं। इसके बारे में हम बात करना करेंगे कि वो इतिहास क्या समस्याएं हैं, क्यों बदलना चाहते हैं और इतिहास के नाम पर क्या पढ़ाया और लोगों को विश्वास दिलाना चाहते हैं। इसके बारे में हम बात करेंगे। हमारे मित्र हैं बहुत पुराने, एस इरफ़ान हबीब साहब, जो इतिहास के बहुत बड़े जाने माने नाम हैं और इन्होंने कई किताबें लिखी हैं। ये मौलाना आज़ाद चेयर के भी बहुत जाने माने स्कॉलर हैं। तो इरफान भाई, सबसे पहले तो आपसे एक बात कि आप इतिहासकार हैं, तो क्या आपने अमित शाह जी के दिए हुए जो सीख है या जो इंस्ट्रक्शंस हैं, जो मैं पढ़ के सुनाता हूँ कि I request all students and university professors to get over this narrative that history is not correct and you must remove distortions in history. तो क्या इसको करने, अमल करने में लग गए हैं आप?
देखिए, पहली बात तो किसी गृह मंत्री को शोभा नहीं देता कि वो इस तरह का कोई स्टेटमेंट दे और इतिहास का जो लेखन है उसमें एक डायरेक्टिव दे के उसको लिखा जाए।
जी
इतिहासकार क्या सोचते हैं, लेफ्ट के हों, राइट के हों, सेंटर के हों, ये उनका उनका प्रेरोगेटिव है और फैसला है।
जी।
तो ये एक गृह मंत्री जब कहता है तो ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होता है, वो एकेडमिक स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि वो एक राज, राजनीतिज्ञ ने कहा और कोई भी राजनीतिज्ञ चाहे किसी भी पक्ष का हो, अगर वो कोई बात कहता है तो वो अपने राजनीतिक उद्देश्यों को और भविष्य को ध्यान में रखते हुए कहता है।
जी। जी।
मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि ये पूरा प्रोजेक्ट एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड प्रोजेक्ट है और इस बात की गवाही अमित शाह जी के अपने स्टेटमेंट से भी मिलती है, क्योंकि उनका दखल डायरेक्टली हमने देखा, तो इसलिए उसमें तो कोई शक नहीं है।
मोटी जी।
अब ICHR का आपने जिक्र किया, ICHR के के पूरे वक्तव्य का मैंने अध्ययन किया था, दो चार पेज हैं वो जो मैंने पढ़े, और एक प्रोग्राम भी कहीं किया था किसी चैनल पर, जहां वो कहते हैं कि साहब हमारा उद्देश्य है कि हम यूरोसेंट्रिक कॉलोनियल history से दूर जाएं, उसको ख़त्म करें, राष्ट्रवादी इतिहास लिखें, जियो कल्चरल history लिखें, जियो पॉलिटिकल history नहीं लिखें।
जी। हम्म।
तो इन दो बातों को, फिर दूसरी चीज़, तीसरी चीज़, हम तीन साल में चौदह वॉल्यूम इतिहास के संकलित करेंगे।
जी।
एक एक करके आप इनको लीजिए।
जी।
पहली बात कि यूरोसेंट्रिक history की क्या बात कर रहे हो भाई, पचास साल पहले, साठ साल पहले उस Eurocentric history, colonial colonial history से हमने फासला कर लिया था।
जी।
हम आज जो इतिहास लिखते हैं, आप चाहे लेफ्ट के हों, राइट के हों या सेंटर के हों, किसी भी इतिहास की सोच से जुड़े हों, लेकिन उससे तो हम बहुत आगे निकल चुके हैं, है ना।
उस मॉडल से हम लोग आगे निकल चुके हैं।
और यूरोसेंट्रिज्म को हम बार बार क्वेश्चन करते रहते हैं। हाँ, यूरो यूरोसेंट्रिक history लिखी गई है, अंग्रेज़ों ने जो history लिखी, मैं नहीं लगता हूँ, समझता हूँ कि कहीं भी विंसेंट स्मिथ की लिखी हुई history पढ़ाई जाती है या इलियट एंड डाउसन के वॉल्यूम्स मुगल India के बारे में पढ़ाए जाते हैं, हाँ, कहीं नहीं है।
हम्म।
तो इन सबको तो हमने ख़त्म कर दिया। अब जब ने हमने इतिहास लेखन शुरू किया इनसे इनसे फासला करके, तो उसमें बहुत सारे स्कूल्स ऑफ history हैं। हाँ, उसमें नेशनलिस्ट हिस्टोरियोग्राफी है जिससे शुरुआत हुई राष्ट्रीय आंदोलन के फ़ौरन बाद, आज़ादी के बाद, और उसके बाद लेफ्ट के हैं, लेफ्ट में भी बहुत सारे शेड्स हैं, उसमें सबाल्टर्न स्कूल भी है, हाँ, उसमें लेफ्ट के सीपीएम के लोग हैं जो कार्ड होल्डर historians भी थे बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे थे हम जैसे जो लेफ्ट विंग कह सकते हैं कि हम हमें हमदर्दी है, left of centre है ना, हमने कभी किसी किसी पार्टी का बात नहीं की।
हम्म। left of centre कह सकते हैं।
और कुछ दक्षिणपंथी थे। अब आजकल के जो दक्षिण दक्षिणपंथी हैं वो तो इतिहासकार है ही नहीं, वो तो प्रोपेगेंडा करते हैं।
हम्म।
क्योंकि मैं दक्षिणपंथी इतिहासकार मानता हूँ आर्ची मजुमदार को, जादूनाथ सरकार को, इवन एल श्रीवास्तव को, ये लोग हैं, उनकी उनकी लिखे हुए इतिहास से मुझे कोई परेशानी हो सकती है, डिसएग्रीमेंट हो सकता है, लेकिन उनकी उनकी स्कॉलरशिप, उनका इतिहास लेखन उस पर और या मेथड, उस पर मैं सवाल नहीं उठा सकता, क्योंकि वो सीरियस लोग थे।
हम्म। जी। जी। हम्म।
जो वो लिख रहे हैं उससे कहीं डिसएग्रीमेंट हो सकता है, लेकिन उनकी स्कॉलरशिप को क्वेश्चन नहीं कर सकते। आज जो लोग हैं जो दक्षिणपंथी इतिहासकार अपने आप को कहते हैं, वो असल में दक्षिणपंथी भी नहीं है, वो सिर्फ एक एक व्यू पॉइंट को, एक पॉलिटिकल नैरेटिव को को आगे बढ़ाने के लिए प्रोपेगेंडा का काम कर रहे हैं।
जी।
तो ये फ़र्क है।
तो आपको क्या लगता है कि ये लोग जो हैं ये आज की सरकार को सूट करते हैं क्योंकि वो उनके डायरेक्ट पॉलिटिकल नैरेटिव को फीड करते हैं?
बिल्कुल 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 साफ, उसमें कोई उसमें कोई शक नहीं है, उसमें वो साफ दिखाई भी देता है। और ये ये जो गृह मंत्री का स्टेटमेंट आता है ICHR के मेंबर सेक्रेटरी के स्टेटमेंट के साथ,
मैं प्रधानमंत्री के भी उसी असल में क्या है कि गृह मंत्री का ये जो बयान था अभी हाल में असम सरकार और उसमें सेंटर का भी इन्वॉल्वमेंट था।
हम्म
आ, असम के अहोम सत्रहवीं सेवनटीन सेंचुरी के एक जनरल थे लचित बोरफुखान, उनके 400वीं सालगिरह को सेलिब्रेट करने के लिए दिल्ली में एक तीन दिवसीय कार्यक्रम हुआ था।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल हम्म हम्म
तो उसमें हमारे प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने कहा है कि जो एग्जिस्टिंग इतिहास है उसको एक तो उन्होंने कहा कि ये कॉलोनियल कॉन्स्पिरेसी है और उन्होंने कहा ये सिर्फ गुलामी को दर्शाता है और बहुत हमारे इतिहास में वीरता की कहानियाँ हुई हैं जिसको नहीं सुनाया जाता है और बोरफुखान के के इतिहास को उजागर किया जाता है। मेरी समझ में ये है कि बोरफुखान को जो इतना प्रमोट किया गया सरकार द्वारा वो सिर्फ इसलिए किया गया कि वो किसी खास परिस्थिति में, किसी खास हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में उनकी जो लड़ाई थी वो मुगल आर्मी से थी, मुगलों से नहीं थी।
हम्म वो से नहीं हाँ
मुगल आर्मी और मुगल मुगलों में और मुगल आर्मी में मैं फ़र्क इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि उसके जो जनरल थे वो आमेर के हिंदू जनरल ही थे।
वो सब हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो ऐसा नहीं कि मुगल से या मुसलमानों से उनकी लड़ाई थी, लेकिन पेश इस तरह से किया जा रहा है मुगल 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 को रोक लिया, मुगल को रोक लिया।
ऐसा है ऐसा है ये ये इतिहास
तो ये किस तरह का, क्या आप कहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी या संघ परिवार के जो बाकी जुड़े लोग हैं इतिहास को एक तरह से कम्युनल प्रोपेगेंडा के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं?
देखिए आज दुख की बात यह है कि दुख की बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो लोग जिनको आज हिंदू बनाया जाता है, जिनको मुसलमान बनाया जाता है, उन लोगों ने कभी अपने आप को हिंदू मुसलमान नहीं देखा।
हम्म।
उनके लिए वो पावर की पावर की लड़ाई थी, चाहे वो शिवाजी हों।
जी।
अब आज तो भारतीय जनता पार्टी के ही किसी प्रवक्ता ने किसी चैनल पे बोला कि साहब शिवाजी ने तो छः बार माफ़ी मांगी थी Aurangzeb से, है ना।
एग्जैक्टली। जी।
अरे भाई वो माफ़ी थोड़ी थी, माफ़ी कहाँ से हो गई? अब वो सावरकर की माफ़ी से जोड़ रहे हैं और उनको समय का ज्ञान भी नहीं है।
हम्म।
वो सत्रहवीं शताब्दी की बात हो रही है, ये बीसवीं सदी की बात है, तो दोनों अलग अलग पीरियड है history के, तो इसलिए वो कोई कंपैरिजन हो ही नहीं सकता जो बहुत बेतुका है।
हम्म।
तो बात यह है कि उस पीरियड में शिवाजी के जनरल बहुत सारे मुसलमान थे, हाँ? महाराणा महाराणा प्रताप के जनरल मुसलमान है,
जी।
Akbar का जनरल मान सिंह है जिसने हल्दी घाटी की लड़ाई लड़ी, Akbar तो खुद गया ही नहीं। तो ये सब तो इतिहास में रहा, लेकिन आज आज
रूलिंग क्लास की भी परसेंटेज अगर हम देखें मुगल पीरियड में पूरे जो रूलिंग क्लास था उसमें मतलब मुस्लिम मेजॉरिटी नहीं, हिंदू मेजॉरिटी होती थी।
भाई आज दुख की बात यह है, इसलिए मैं कहता हूँ कि पूरा इतिहास का लेखन सिर्फ पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव के नज़रिए से किया जा रहा है, क्योंकि वो सूट करता है, ये पूरा नैरेटिव सूट करता है, क्योंकि आपको आपके पास कुछ और दिखाने के लिए नहीं है, आपको डिस्ट्रैक्ट करना है, लोगों को जोड़े रखना है किसी न किसी मसले से। और पास्ट बहुत कन्वीनियंटली इस्तेमाल होता है। कई जगह मैंने भी देखा कि साहब बहुत से ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में आप देखें तो बहुत से मुल्कों में इस इतिहास को लिखा गया दोबारा, रीराइट रिविजिट किया गया।
हम्म। जी।
लेकिन हम ये नहीं देखते कि उन देशों में, कनाडा के एग्जाम्पल है या और भी मुल्कों के एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, तो वहाँ धर्म के आधार पर कोई बात नहीं होती थी, वहाँ वहाँ गैप्स थे history में, उन गैप्स को फिल करने के लिए उन्होंने रिविजिट किया।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ तो हम ऑब्जेक्टिव तो हमारे यहाँ पहले तय हो जाता है कि why we want to go back to history, why we want to rewrite history, है ना। वो हमारी जो पॉलिटिकल नैरेटिव है that explains our our objective.
ji जी।
तो दुख दुख वहाँ होता है कि आप मान लिया कि चाहे वो लेफ्ट विंग इतिहासकार हो, चाहे राइट विंग इतिहासकार हो, चाहे साइंटिस्ट इतिहासकार हो, बहुत सी गलती रही होंगी, कमियां रही होंगी। हम खुद कहते हैं इतिहास के लोग कि भाई हमारी ज़्यादातर history जो है वो नॉर्थ सेंट्रिक है, साउथ के बारे में बात कम होती है, नॉर्थ की history बात है, इलीट की history है।
हम्म। एलीट की history है ये भी कहा गया है। जो पूरा सबॉल्टर्न जो स्कूल जिसका जिक्र कर रहे थे आप, उसमें यही था कि मतलब नीचे का भी इतिहास देखना चाहिए।
अच्छा, दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ आज जो बात हो रही है ना, हाँ हाँ, history फ्रॉम बिलो जिसको कहा जाता है।
हाँ।
दूसरी चीज़ आज ये ये क्लेम कर रहे हैं कि साहब बहुत सी डायनेस्टीज़ की बात नहीं होती। अरे भाई, हम उस डायनेस्टी की जो history है उससे कहीं आगे निकल गए। अब डायनेस्टीज़ की history नहीं पढ़ाई जाती है ना, अब अब लोगों के इतिहास पढ़ाया जाता है, लोगों की ज़िंदगी कैसी थी, है ना, वो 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 किस तरह का जीवन जीते थे, हमें उससे क्या मतलब है कि दरबार में क्या होता था, पढ़िए वो भी, लेकिन एम्फेसिस वो नहीं है।
जी। जी। जी।
तो वो वो इतिहास तो हम बहुत पहले कर चुके हैं, जहाँ कहीं गैप्स हैं आप उसको कीजिए, अहोम अहोम पर काम नहीं हुआ होना चाहिए, है?
जी।
तो ये कहना कि साहब अहोम अहोम डायनेस्टी को जानबूझकर इग्नोर किया गया, वो मुझे लगता नहीं कि
एक एक चीज़ जो बार बार सामने आती है अगर आप संघ परिवार के लोगों के साथ इतिहास के बारे में बात करें या इनके जो प्रमुख नेता हैं उनसे इतिहास के बारे में बात सुने। मुझे याद है, मैं एक पर्सनल अपना एक्सपीरियंस 2012 में, आपको याद होगा कि उस पीरियड है जब मैं मोदी जी के बायोग्राफी के ऊपर रिसर्च कर रहा था और मैं गुजरात जा रहा था, तो एक पर्टिकुलर पब्लिक मीटिंग जो सूरत में उन्होंने एड्रेस किया था, चुनावी भाषण नहीं था ये, तो उसमें उन्होंने बार बार रेफर किया 1200 साल की गुलामी।
गुलामी, हाँ बिल्कुल।
तो एक तरह से बेसिकली जो समझ में मेरे को आता है कि संघ परिवार के दृष्टिकोण में जो इतिहास है उसमें समस्या असल में मध्यकाल से है, जिसको मिडिवल पीरियड बोलते हैं, कि उसको वो बोलना चाहते हैं कि पहले जो था वो हिंदू पीरियड था, उसके बाद में मुस्लिम पीरियड था और उसके बाद में क्रिश्चियन या ब्रिटिश पीरियड आ गया।
है ही वही, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो ये मुझे समझाइए एज historian कि ये जेम्स मिल ने जिस तरह से जो पीरियड में बांटा था उससे उससे क्या फर्क है?
मैं मैं उसी पर मैं उसी पर आ रहा हूँ। लेकिन मैं
तो कॉलोनियल हम हैं या वो हैं?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वही वही मैं बात कहने वाला था कि अगर आपको कॉलोनियल मॉडल से हटना है तो फिर आप आप बार बार उस मॉडल पर क्यों जाते हैं वापस?
जी। जी।
नो, तो ये तो बड़ा कन्वीनियंट है, जो कॉलोनियल मॉडल में जो आपको कन्वीनियंट लगता है क्योंकि वो सूट करता है आपकी आज की राजनीति को, तो आप उसको फॉलो कर लें। बात यह है कि आप 200 साल का जो ब्रिटिश काल है उसको आप मुग़ल या मिडिवल पीरियड से आप जोड़ें, वो बिल्कुल बिल्कुल मतलब वो बिल्कुल बेतुका है, उसमें कोई कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि कॉलोनियल मॉडल एक्सप्लॉयटेटिव मॉडल था, क्योंकि उसका मकसद ही, क्योंकि अंग्रेज़ यहाँ क्यों आए, अंग्रेज़ यहाँ पर आए क्योंकि वो एक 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 बड़े क्षेत्र को जो बहुत प्रोडक्टिव था, जो मिनरल रिच था, जो रिसोर्सेज रिच था, जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो यूरोप में चल रहा था उसके लिए बहुत यूज़फुल था, है ना।
जी। हम्म। हम्म।
मर्केंटलिज्म जो यूरोप में पैदा हुआ उस उसका एक बड़ा अच्छा यूज़फुल हिस्सा बन सक बन सकता था, वो मकसद था। और उस मकसद में उनका ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये था कि वो उनको यहाँ घर नहीं बनाना, यहाँ के चीज़ों को यहाँ से वापस भेजना है अपने यहाँ। तो वो एक एक्सप्लॉयटेटिव मॉडल है। जो मुसलमान राजा यहाँ पर आए, चाहे वो मुग़ल हों या मुग़ल से पहले हों, वो यहाँ रहे, यहाँ से कुछ कहीं नहीं गया।
जी।
आज जो बार बार कहा जाता है, बहुत सारे इतिहासकार हैं, इकोनॉमिक हिस्टोरियंस, वो कहते हैं कि मुग़ल पीरियड में हमारी इकोनॉमी कितनी बेहतर थी यूरोप के बहुत से मुल्कों से।
हम्म।
क्यों थी? इसलिए क्योंकि मुग़ल शासन में बहुत सा ऑर्गेनाइज्ड इकोनॉमिक प्रोग्राम था, उसमें टोडरमल जैसे लोग थे।
जी। हम्म।
ये शेरशाह का भी फाइनेंस मिनिस्टर टोडरमल था, वो खत्री है, हिंदू है, और इन मुग़ल और अफगान बादशाहों का के हिस्से में है।
बिल्कुल। सही बात। तो हमको कोर्ट्स में बहुत देखने को मिलता है कि जब हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, इम्पोर्टेंट पोजीशंस में हैं।
भाई न, जब Akbar के नवरत्नों में देखिए ना कौन लोग हैं, उससे मुसलमान थोड़ी हैं, उसमें बहुत सारे लोग हैं, उसमें बीरबल भी है, उसमें मान सिंह भी है, उसमें और बहुत से टोडरमल भी हैं और और बहुत सारे लोग हैं।
जी। जी।
दूसरी चीज़, ये सब ये सब होने के बाद आप आज बैठ के इस सब को एक हिंदू मुस्लिम पर्सपेक्टिव में देखें और इतिहास को इस नज़रिए से रीराइट करने की कोशिश करें जो आपका पॉलिटिकल एजेंडा है, वो फिर क्वेश्चनेबल है।
जी।
और हमारा सवालिया निशान उसी पर है। history को लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, history के तो बहुत सारे स्कूल्स हुए हैं, बहुत बार history को दोबारा लिखा है।
हम्म।
फिर दूसरी चीज़, आप फैक्ट्स पर रहिए, ना। फैक्ट्स को इंटरप्रेट करना एक बात है जो लोग करते हैं।
जी। हम्म।
आप फैक्ट्स को इमेजिन करके history लिखें, वो फिक्शन है, वो इतिहास नहीं है।
अपने फैक्ट की फैक्ट को इमेजिन करके और कि वो फिक्शन है, इससे मेरे कुछ जुड़ा हुआ सवाल मेरे दिमाग में आता है। मैं ये मानता हूँ, मतलब मुझे लगता है कि जो संघ परिवार की लगातार ये जो एक कैंपेन रही है कि जो अभी आज तक जो इतिहास पढ़ाया गया है वो सही इतिहास नहीं है, इसके बारे में थोड़ा बहुत जनता के बीच में सपोर्ट है। मैं ये मुझे ये लगता है कि ये जो सपोर्ट बढ़ा है ये असल में मुख्य तौर पे राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का जो मुद्दा रहा है उसको उसके दौरान बढ़ा है। एक घटना जो याद आती है, जो हम लोग एज रिपोर्टर्स याद है, पहले जब विश्व हिंदू परिषद दावा करती थी कि हम साहब हमारा सब्सटैंशिएट करके प्रूव करेंगे कि वहाँ पे एक मंदिर था। उसके बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India का प्रोजेक्ट रामायण की रिपोर्ट आई जिसको दबा के रखा गया था। उसमें कुछ हम जैसे पत्रकारों ने उसके बारे में रिपोर्ट लिखा और कहा कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India, जिसमें इनके प्रोफेसर बीबी लाल थे जो मुख्य थे, जो अभी कुछ समय पहले जिनकी डेथ हुई है, कि जी साहब सिक्स सेंचुरी पहल के पहले की ह्यूमन सेटलमेंट की कोई एविडेंस नहीं मिलती आज के समकालीन अयोध्या में।
हम्म, हाँ, डेथ हुई है, हाँ, हम्म,
तो अगर राम की कोई अयोध्या थी तो वो ये अयोध्या नहीं है, कोई और अयोध्या हो सकती है।
हम्म,
तब अचानक से कहानी आ गई कि राम का जो अस्तित्व है, जो मंदिर होने का है, ये हम साबित नहीं करने की ज़रूरत है, ये हमारी आस्था का मामला है, मैटर ऑफ बिलीफ।
का प्रश्न है वो तो है बिल्कुल। फेथ, हाँ,
Advani ji ने Ram is a matter of faith, ये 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 एक तरह से जुमला इन्होंने चालू किया गया था।
faith है, हाँ,
तो एक चीज बार बार सुनने समझ में आता है, आप मतलब विज्ञान के भी आप इतिहासकार रहे हैं, बार बार कोशिश होती है कि पुराने युग में, बीते हुए युग में जिसका कोई इतिहास में जिक्र नहीं होता, उसमें हिंदुस्तान में, भारत में, हिंदुस्तान कहने तो गलत है, भारत में आ, सब कुछ होता था। आपको याद होगा कि आज से करीब दस साल पहले प्रधानमंत्री मोदी ने एक बम्बई में एक मुंबई में, सॉरी माफ़ कीजिएगा, मुंबई में एक हॉस्पिटल के इनॉग्रेशन में उन्होंने कहा था कि प्राचीन भारत में टेस्ट ट्यूब बेबी पैदा होते थे उसमें, और बहुत कुछ प्लास्टिक सर्जरी होती थी, बहुत कुछ अनसाइंटिफिक क्लेम्स किए।
प्लास्टिक सर्जरी होती थी,
तो माइथोलॉजी एज history, और हमारी भी history उतनी ही माइथोलॉजी से कनेक्टेड है जितनी जितने अगर मोहम्मद इतिहास के हिस्सा हो सकते हैं, क्राइस्ट इतिहास के हिस्सा हो सकते हैं, तो हमारे राम जी क्यों नहीं हिस्टोरिकल कैरेक्टर हो सकते?
ऐसी थी।
क्या यही आर्गुमेंट लगता है इनके आपको?
एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि अगर आप इनको ये मालूम नहीं कि आप ये सब करके राम राम का ही नुकसान कर रहे हैं, क्योंकि राम को आप ह्यूमन कैरेक्टर बना दें, जैसे मोहम्मद है, जैसे जीसस है।
जी। हम्म।
मोहम्मद के, के, के की तो बहुत सारी फ्रेल्टीज़ भी हैं ना, कमजोरियां भी हैं, ही वॉज ए ह्यूमन, तो उसमें तो बहुत सारे चीज़ लिखी गई मोहम्मद के बारे में, आज भी लिखी जाती है, बहुत सी कमजोरियों के बारे में बात होती है।
जी। हम्म। जी।
और उन्होंने कभी क्लेम भी नहीं किया कि मैं एक बहुत अलग हूँ, आम आदमी, वो तो आम आदमी थे ना, ऐसी जीसस भी है।
हम्म। जी।
तो राम को आप आम आदमी बना दें, और जाहिर है कि आम आदमी बनाएंगे तो फिर वो सारी कमियां भी आप देखेंगे नहीं देखेंगे, तो मर्यादा पुरुषोत्तम तो फिर हो नहीं सकते।
हम्म। जी।
तो ये ये सब जो बातें होती हैं, ये, ये क्योंकि आपको ये आपके पॉलिटिकल नैरेटिव में फिट होता है।
हम्म।
और फिर दूसरी बात ये कि हिंदू धर्म जो है वो वो मोनोथीस्टिक रिलीजन तो है नहीं, हम सब लोग जानते ही हैं ना, उसमें तो diversity of gods and goddesses है और बहुत लूज है, उसमें बहुत स्कोप है।
नहीं, रामायण के भी तो प्लूरलिस्टिक ट्रेडिशंस हैं, मतलब कितने रामायण, मतलब जितने मुंह उतने रामायण कहा जाता है ये कई बार।
हाँ, रा, रामायण की प्लूरलिस्टिक ट्रेडिशन है जिनको क्वेश्चन किया जा रहा है आज इसी, हाँ, तो वो वो उन सब उन सब चीज़ को उन सब चीज़ों को ख़त्म किया जा रहा है। हमारी जो डाइवर्सिटी है, diversity of religions, diversity within religions, all all those things are being questioned and uh, and are being negatived.
ji. Hmm.
We want to create homogeneity, homogeneity of faith, homogeneity of Hinduism, homogeneity of culture.
hmm. Homo homogeneity of minorities also.
इसीलिए इसीलिए सी इसीलिए ICHR के प्रोजेक्ट में कहा गया कि हमारी इतिहास जियो कल्चरल पर्सपेक्टिव में लिखा जाएगा, नॉट जियो पॉलिटिकल।
हाँ। हम्म। हम्म।
अब वो जिस मुल्क में डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर्स हो, जिसमें उसमें जियो कल्चरल कैसे होगा?
उसमें एक संस्कृति कैसे हो सकती है?
एक हिंदुइज्म भी जियो कल्चरल नहीं हो सकता, हिंदुइज्म के बहुत सारे पर्सपेक्टिव्स हैं, तो बाकी धर्मों के तो हैं ही।
जी।
और जियो कल्चरल जियो पॉलिटिकल में आइदर और हो ही नहीं सकता इतिहास में, दोनों को एक साथ आपको जोड़ के देखना पड़ेगा।
जी।
तो ये ये सवाल बहुत ही अपने आप में बहुत क्वेश्चनेबल है। मुद्दे जो उठाए गए हैं, जिन जिन पर जिनके बेसिस पर इतिहास लिखे जाने की बात हो रही है, उनमें खुद बहुत सारी कमियां हैं।
एक सवाल ये इसमें से उठता है कि ये जो एक फैब्रिकेटेड इतिहास है, क्या ये हिंदुत्व प्रोजेक्ट के लिए बहुत एसेंशियल है? मेरा सवाल इसलिए उठता है क्योंकि इनके जो आइडियोलॉग थे, जो सबसे शीर्ष के आइडियोलॉग थे विनायक दामोदर सावरकर, उनकी जो सारी की सारी जो हिंदुत्व की जो परिकल्पना थी वो एसेंशियली एक तो कभी बहुत क्लियरली डिफाइन नहीं है हिंदुत्व क्या है, लेकिन वो अल्टीमेटली जाके बोलते हैं हिंदुत्व ही इतिहास है, इतिहास ही हिंदुत्व है।
हम्म हम्म हिंदुत्व है, हाँ।
और वो बार बार एक ट्रायंगल को प्लॉट करते हैं, हिंदुत्व, इतिहास और वायलेंस, इन तीन चीज़ों के बीच में वो घूमते रहते हैं। और वायलेंस को आ, बोलते रहते हैं कि हमेशा से इतिहास का हमेशा परपेचुअल इंटीग्रल पार्ट रहा है और उसी तरह से ये इतिहास का रहा है, तो हिंदुत्व में भी एक तरह से वायलेंट मतलब वायलेंस इंटीग्रल है इन तमाम चीज़ों में। हिंदू बनने के लिए भी आपको वायलेंट होना चाहिए क्योंकि ये तो ह्यूमन नेचर है वायलेंट होने का। तो सवाल ये है कि इनके इस प्रोजेक्ट में इतिहास को, हिंदुत्व के प्रोजेक्ट में इतिहास और वायलेंस को आगे बढ़ाना क्या बहुत ज़रूरी है?
देखिए, वायलेंस को बढ़ाना तो उनको क्वेश्चन करना है गांधी को।
जी।
गांधी की अहिंसा को आपको अगर क्वेश्चन करना है तो सावरकर की हिंसा को आप तरजीह देंगे, क्योंकि गांधी नहीं बोल बोलेंगे बोलेंगे बोलना शुरू बोलना बोलेंगे क्योंकि गांधी का तो इस्तेमाल इंटरनेशनली करना है ना।
लेकिन बोल तो नहीं रहे कि हम गांधी के नॉन वायलेंस को, उसके बारे में बहुत जी।
बाहर पूरी दुनिया में आपको सावरकर के नाम पर तो इज्जत नहीं मिलेगी, आपको हिंदुस्तान में नहीं मिल पा रही, तो वो तो गांधी के नाम पर मिलती है।
जी।
तो इसलिए गांधी को तो अपने साथ आपको रखना ही पड़ेगा। लेकिन एक समय आएगा इनके हिसाब से, मुझे नहीं लगता कि वो आएगा, लेकिन ये इमेजिन करते हैं कि वो हिंसा और अहिंसा को आमने सामने खड़ा करके, सावरकर और गांधी को आमने सामने खड़ा करके कोई माइलेज हासिल कर सकते हैं पॉलिटिकली।
आपने कहा कि सावरकर को इंटरनेशनली कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्या आपको लगता है कि सावरकर को इंटरनेशनली एक्सेप्ट करने की प्रोसेस शुरू हो गई है? क्योंकि मैं सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि अभी ठीक एक सप्ताह पहले जी ट्वेंटी के जो पहली जो मीटिंग हुई थी वो वो अंडमान में जाके हुई थी और जो सारे के सारे जो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ के जो हाई कमिश्नर्स और एम्बेसडर्स और बाकी जो मल्टीलैटरल बॉडीज़ हैं उनको पोर्ट ब्लेयर ले जाया गया था और सबसे पहले हवाई जहाज़ से उतरने के बाद तुरंत उनको सेलुलर जेल में जाके सावरकर के सेल को जाके दिखाया गया था कि जहां उनको रखा गया था। तो क्या आपको लगता है कि उनको इंटरनेशनल स्टेज पे लॉन्च करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है?
नहीं नहीं नहीं, वो तो वो तो हम कर रहे हैं ना, वो तो ये खुद कर रहे हैं ना भाई, सरकार कर रही है ना, उसको इंटरनेशनली एक्सेप्ट कोई कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसका तो कोई
नहीं, सरकार की तरफ से शुरू हो गई है। हाँ जी, हाँ, लेकिन लेकिन आप मानते हैं कि वो प्रोसेस शुरू हो गई है?
शुरू हो गई, लेकिन वो, वो, वो डूम्ड प्रोजेक्ट है, वो चलने वाला नहीं है।
आपको लगता है कि ये ये बिल्कुल नहीं?
नहीं नहीं, कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि उसमें उसमें कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। सावरकर की ना ना विचारों में, ना आइडियोलॉजी में, ना उनके उनके व्यक्तित्व में वो बात ही नहीं है जो जो, जो गांधी को क्वेश्चन करे, है ही नहीं। आप की जाइए संघ परिवार की अपनी जो राजनीति रही है, आपको तो इस, इसका बारे में मालूम होगा कि सावरकर को ये लोग भूले हुए थे।
जी। जी।
सावरकर कोई बहुत यूज़फुल कैरेक्टर इनके लिए नहीं रहा है कई कई डेकेड्स तक। सावरकर को तो जिंदा दोबारा से किया है मोदी के आने के बाद, उससे पहले सावरकर का नाम ही नाम ही नहीं लिया जाता था, क्योंकि सावरकर सावरकर के साथ जो पूरा पैकेज है उसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं।
जी। उसमें गांधी हत्याकांड भी,
गांधी हत्याकांड का एक बड़ा प्लॉट है, सावरकर के व्यूज़ उन चीज़ों के लिए बहुत ही अनपैलेटेबल है इनके लिए।
हाँ।
जैसे गाय के बारे में क्या व्यूज़ हैं उनके, गौ हत्या के बारे में क्या व्यूज़ है, जो आज बड़ा मुद्दा है।
हम्म।
सावरकर ने तो साफ लिखा है कि गाय की पूजा आप क्यों करोगे, वो जानवर है। तो ये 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 सब चीज़ें बहुत अनकंफर्टेबल थी, जो जिस वजह से इनको अनटचेबल बना के छोड़ा हुआ था, इसलिए बातें नहीं होती थी। अब ये दोबारा से शुरू हुआ है, तो उसका मकसद क्या है ये मालूम नहीं।
जी, अब, अब आपसे आखिरी सवाल कि अभी आज हम 2022 में बैठे हुए हैं, 2024 में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं, नया इतिहास लिखा जा रहा है, 12-14 वॉल्यूम्स लिखे जाएंगे। जो कोई भी सीरियस जो लिखने वाला है उसे पता है कि दो साल के अंदर इतनी बड़ी प्रोजेक्ट किसी तरह से लिखी नहीं जा सकती है। अगर लिखी जा सकती है वो सिर्फ कंट्रोल सी और कंट्रोल we में कॉपी पेस्ट करके ही लिखी जा सकती है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
तो उसका मतलब है कि जो इनके जो संगठन है, जैसे अखिल भारतीय इतिहास संकलन योजना या फिर इनके जो संघ परिवार के जो छत्तीस जो संगठन हैं जिनके अलग-अलग इतिहास बने हुए हैं, उसमें से कॉपी करके, तो क्या ये पूरी तरह से पॉलिटिकल प्रोजेक्ट है चुनाव में एक तरह से उत्साह बढ़ाने के लिए?
लेखन इसी मैं मैंने तो मैंने बहुत बार पहले भी कहा है, ये बहुत सारे टीवी चैनल्स पे भी बोला है डिस्कशंस में कि भाई इतिहास को लिखने के लिए अगर आपको इतिहास लिखना था, पिछले पिछहत्तर सालों में जो इतिहास लिखा गया, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इतिहास पढ़ाते थे, जो RSS की विचारधारा से जुड़े हैं, जो लेफ्ट के क्रिटिक थे, RSS से नहीं भी जुड़े थे, इतिहासकार भी थे, उन्होंने उनको किसने रोका था इतिहास लिखने के लिए?
फॉल्स। जी जी जी
कोई सरकार, हम जैसे लोग नौकरी करते थे यूनिवर्सिटी में, सरकार ने हमसे कभी कुछ नहीं कहा, जो भी कुछ लिखा अपना आप लिखा, है ना, लगा कि हमें ये लिखना चाहिए तो लिखा।
जी।
इस तरह से कौन सी पाबंदी थी, क्यों इतिहास नहीं लिखा गया? RSS का इतिहास जिसका आज बात होती है फ्रीडम स्ट्रगल में रोल, RSS का रोल फ्रीडम स्ट्रगल में, उस पर इतिहास क्यों नहीं लिखा गया अभी तक?
जी जी।
पिछहत्तर साल हो गए आज़ादी को, आज़ादी का अमृत, इसलिए तो मैं कह रहा हूँ आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, उसमें कम से कम पाँच सात वॉल्यूम आ जाते।
क्योंकि शायद कुछ ज़्यादा लिखने के लिए मिलेगा नहीं आपको।
मैं एक दूसरा सवाल बार बार उन लोगों से कहता हूँ जो ये उठाते हैं कि भाई नेशनल आर्काइव्स में जाइए, आर्काइव्स की फाइलें पढ़िए, जो भी कुछ इतिहास फ्रीडम स्ट्रगल का हम हम लोगों ने लिखा है या और लोगों ने लिखा है, उसका नेशनल आर्काइव्स या स्टेट आर्काइव्स डिफरेंट स्टेट्स के, वो मेन प्राइमरी रिसोर्स है।
जी जी।
उसमें ब्रिटिश, अच्छा वो सब ब्रिटिश फाइलों का है, ब्रिटिश अधिकारियों ने बनाया।
जी।
उसमें आप किसी पार्टीजन रो, रो, रोल किसी कांग्रेस पार्टी का या किसी आपके दुश्मन का नहीं देख सकते है?
जी।
अगर आपका रोल था, आप कहीं गिरफ्तार हुए थे, आप किसी आंदोलन आंदोलन में थे, तो आपका नाम फाइल में आएगा, जैसे और लोगों का आया।
जी।
तो किसी फाइल में आपको नाम नहीं मिलता।
जी जी जी।
हेडगेवार का नाम आता है RSS के बनने से पहले 1925 से पहले सब कांग्रेस के साथ शामिल थे, वो नॉन कोऑपरेशन में मूवमेंट में थे।
जी। जी, जब वो कांग्रेस में के साथ शामिल थे, वो वो शामिल थे, मुंज मुंजे भी शामिल थे।
हाँ तो उस वक्त RSS बनने के बाद
जी। 1920 में नागपुर में कांग्रेस का सेशन हुआ था, उसमें वो सक्रिय रोल प्ले किया था।
मैंने RSS के जो हमारे बड़े विचारक हैं वो उनसे कई बार जब बात होती है, मैंने मैंने कहा मुझे 1925 के बाद बताओ ना, 1925 से पहले के नाम लेने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी जी जी।
1925 के बाद आपका रवैया क्या रहा, क्या रोल रहा, उस पर बात होनी चाहिए।
तो मुझे ये लगता है कि एक तरह से कॉन्स्पिरेसी की थियरी फ्लोट की जा रही है कि साहब एक कॉन्स्पिरेसी थी कि जो हमारा जो स्वर्णिम जो इतिहास है उसके बारे में कोई नहीं लिखता है। क्या आपको ये लगता है?
नहीं तो वो वही तो वही तो मैं कहता हूँ, वो स्वर्णिम इतिहास के बारे में आपने खुद क्यों नहीं लिखा? ये सारी जिम्मेदारी उन लोगों पर क्यों डालते हो जिन जो आपके दुश्मन है?
जी।
भाई जिनको आप दुश्मन कहते हो, जो देश के दुश्मन है, लेफ्ट के इतिहासकार, तो उन उनसे आप क्यों उम्मीद कर रहे थे?
जी।
वो तो चलिए मान लिया वो इतिहास लिखना ही नहीं चाहते थे जो आप चाहते हैं, आप खुद लिखते।
जी। जी।
भाई कोई पाबंदी किसी तरह की देश में लिखने पढ़ने पर थोड़ी रही है। इमरजेंसी को छोड़ दीजिए तीन साल, उसमें भी पाबंदी नहीं थी, घर में बैठ के कोई लिख सकता था।
तो
लेकिन इस देश में आज़ादी थी, जो चाहे जो चाहे लिखे।
ठीक, आपने बहुत अच्छी तरह समझाया कि मतलब आज़ादी थी इस देश में, जो चाहे लिख सकते थे लेकिन नहीं लिखते थे, क्योंकि शायद इतिहास लेखन को लेके राजनीति करने का सही समय 2022 में ही है।
बिल्कुल नहीं लिखा गया, बिल्कुल।
कई बार और ये राजनीति खेली गई है, सिलेबस बदले गए हैं, किताबें बदली गई हैं, तो एक नया दौर इतिहास की राजनीति का हम देख रहे हैं। इसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे irfan habib साहब से। आज का कार्यक्रम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।